नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब अपने परिवार के साथ कुशल पूर्वक होंगे और हमारे इस वीडियो का बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे। आज हम नौवीं कक्षा का भूगोल का दूसरा अध्याय भारत का भौतिक स्वरूप पढ़ेंगे। भौतिक स्वरूप का अर्थ है बच्चों कि भारत दिखता कैसा है, इसमें किस प्रकार की भू आकृतियाँ पाई जाती हैं। यह तो आप सब जानते ही हो बच्चों कि भारत अपनी विविधताओं के लिए जाना जाता है। यहाँ पर भाषाओं, खान-पान, पहरावों के साथ-साथ अलग-अलग क्षेत्र में भौतिक विभिन्नताएं भी पाई जाती हैं। बच्चों, अगर आप मैदानी क्षेत्र में रहते हो तो आप वहाँ के दूर तक फैले विशाल मैदानों से भली-भांति परिचित होंगे और अगर आप पहाड़ी क्षेत्र में रहते हो तो पहाड़ों की ढलानों और घाटियों के बारे में आप बहुत कुछ जानते होंगे। भारत में लगभग हर प्रकार की भू आकृति पाई जाती है, जैसे पर्वत, पठार, मरुस्थल, मैदान और द्वीप समूह। आज हम इन्हीं भू आकृतियों के बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे कि भारत के किस हिस्से में कौन सी भू आकृति है और इसकी क्या विशेषताएं हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भारत को भौगोलिक आकृतियों के आधार पर कितने भागों में बांटा जा सकता है और ये भौगोलिक आकृतियां हैं हिमालय पर्वत श्रृंखला, उत्तरी मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीप समूह। सबसे पहले बात करते हैं हिमालय पर्वत श्रृंखला की। हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है, जिसकी लंबाई 2400 है।
किलोमीटर
इसकी चौड़ाई कश्मीर में 400 और अरुणाचल में 150 है।
किलोमीटर किलोमीटर
यह पर्वत श्रृंखला पश्चिम पूर्व में सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक फैली है। इसके पश्चिमी भाग की तुलना में पूर्वी भाग की ऊंचाई में ज़्यादा विभिन्नता पाई जाती है। हिमालय को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, महान हिमालय, निम्न हिमालय और बाहरी श्रृंखला। आइए अब इन तीनों भागों को विस्तार से समझते हैं।
सबसे उत्तरी भाग में स्थित श्रृंखला को महान या आंतरिक हिमालय कहते हैं। इसे हिमाद्री भी कहा जाता है। यह सबसे ज़्यादा निरंतर श्रृंखला है, जिसमें 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाले सबसे ऊँचे शिखर हैं। हिमालय का यह भाग क्रोड ग्रेनाइट से बना है। यह श्रृंखला हमेशा बर्फ़ से ढकी रहती है। इसमें बहुत सी हिमानियों का प्रवाह भी होता है। बच्चों, हिमानी यानी ग्लेशियर। सभी मुख्य शिखर यहीं पाए जाते हैं। आओ अब नज़र डालते हैं हिमालय के कुछ ऊँचे शिखरों पर। हिमालय के सबसे ऊँचे शिखर का नाम है माउंट एवरेस्ट, जो कि नेपाल में है, जिसकी ऊंचाई 8,848 मीटर है। उसके बाद आता है कंचनजंगा, जो कि भारत के सिक्किम राज्य में है और इसकी ऊंचाई 8,598 मीटर है। इसके अलावा नंगा पर्वत, नंदा देवी, कामेट, नामचा बरुआ आदि शिखर भी भारत में हैं। बच्चों, क्या आप पता लगा सकते हो कि यह शिखर भारत के किस राज्य में स्थित हैं? आओ अब जानते हैं निम्न हिमालय के बारे में। हिमाद्री के दक्षिण में पाई जाने वाली श्रृंखला को निम्न हिमालय या हिमाचल कहा जाता है। इनकी ऊंचाई सैंतीस सौ मीटर से 4500 मीटर और औसत चौड़ाई 50 किलोमीटर है। यहाँ पर पीर पंजाल, धौलाधार और महाभारत श्रृंखलाएँ पाई जाती हैं, जिनमें से पीर पंजाल श्रृंखला सबसे लंबी और सबसे महत्वपूर्ण है। इसी श्रृंखला में कश्मीर की घाटी और हिमाचल के कुल्लू और कांगड़ा की घाटियाँ भी हैं। अब जानते हैं हिमालय की बाहरी श्रृंखला के बारे में। हिमालय की सबसे भारी श्रृंखला को शिवालिक भी कहा जाता है। इसकी चौड़ाई 10 से 50 किलोमीटर और ऊंचाई 900 से 1100 मीटर के बीच है। ये घाटियाँ बजरी और जलोढ़ मिट्टी की परत से ढकी हुई हैं। जलोढ़ का अर्थ होता है बच्चों, वह मिट्टी जो नदियों द्वारा बहाकर लाई जाती है और किसी जगह पर जमा की जाती है।
हिमालय और शिवालिक के बीच बहुत सी घाटियाँ हैं, जिन्हें दून के नाम से जाना जाता है। इनमें से कुछ मुख्य दून हैं देहरादून, कोटली दून और पाटली दून। इस उत्तर दक्षिण के अतिरिक्त हिमालय को पश्चिम से पूर्व तक स्थित क्षेत्रों के आधार पर बांटा गया है। इन वर्गीकरणों को नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर किया गया है। इस तरह से हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। उदाहरण के लिए सतलुज और सिंधु के बीच स्थित हिमालय के भाग को पंजाब हिमालय कहते हैं, लेकिन पश्चिम से पूर्व तक क्रमशः इसे कश्मीर और हिमाचल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। सतलुज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को कुमाऊं हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। इसी तरह काली और तिस्ता नदियों के बीच नेपाल हिमालय है और तिस्ता और दिहांग नदियों के बीच असम हिमालय पड़ता है। ब्रह्मपुत्र हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनाती है। दिहांग महाखड्ड के बाद हिमालय दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के साथ फैल जाता है। इन्हें पूर्वांचल या पूर्वी पहाड़ियों और पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। ये पहाड़ियाँ उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती हैं और मजबूत बलुआ पत्थरों जो अवसादी शैल हैं से बनी है। ये घने जंगलों से ढकी हैं और ज़्यादातर समानांतर श्रृंखलाओं एवं घाटियों के रूप में फैली हैं। पूर्वांचल में पटकाई, नागा, मीजो और मणिपुर पहाड़ियाँ शामिल हैं। तो बच्चों, ये तो थी हिमालय पर्वत श्रृंखला की बात। अब आगे चलते हैं और पढ़ते हैं उत्तरी मैदान के बारे में। उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदियों जैसे सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र और इनकी सहायक नदियों से बना है। यह मैदान जलोढ़ मिट्टी से बना हुआ है। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर है। इस मैदान की लंबाई 2400 किलोमीटर और चौड़ाई 240 से 320 किलोमीटर है। यह सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है। कृषि की दृष्टि से यह भारत का सबसे ज़्यादा उत्पादन वाला क्षेत्र है। बच्चों, अब देखते हैं वितरिकाएँ क्या होती हैं।
वित्रिकाएं उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियों के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके कारण नदीय द्वीपों का निर्माण होता है। ये नदियां अपने निचले भाग में गाद एकत्र हो जाने के कारण धाराओं में बढ़ जाती हैं। इन धाराओं को वित्रिकाएं कहा जाता है। उत्तरी मैदानों को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है, जो इस प्रकार हैं: पंजाब का मैदान, गंगा का मैदान, ब्रह्मपुत्र का मैदान। सबसे पहले पढ़ते हैं पंजाब के मैदान के बारे में। उत्तरी मैदान के पश्चिम भाग को पंजाब का मैदान कहा जाता है। सिंधु और इसकी सहायक नदियों द्वारा बनाए गए इस मैदान का बड़ा भाग पाकिस्तान में है। मैदान के इस भाग में दोआबों की संख्या बहुत अधिक है। अब बच्चों, दोआब का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है दो नदियों के बीच का भाग। यह शब्द दो शब्दों दो और आब से मिलकर बना है। आब का मतलब होता है पानी। बच्चों, क्या आप जानते हो पंजाब भी दो शब्दों से मिलकर बना है? पंज का अर्थ है पांच, आब का मतलब होता है पानी। अब पढ़ते हैं आगे। गंगा का मैदान घग्गर और तिस्ता नदी के बीच है। यह उत्तरी भारत के राज्यों जैसे हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग और पश्चिम बंगाल में फैला है। उत्तरी मैदान का तीसरा भाग है ब्रह्मपुत्र मैदान। ब्रह्मपुत्र का मैदान गंगा के मैदान के पश्चिम, विशेषकर असम में स्थित है। आकृतिक विभिन्नता के आधार पर उत्तरी मैदानों को चार भागों में बांटा जाता है। पहले भाग को कहते हैं भाबर मैदान। हिमालय पर्वत से नीचे शिवालिक की ढाल पर बनी 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी को ही भाबर कहा जाता है। सभी नदियां इस पट्टी में आकर मिल जाती हैं। भाबर मैदान सिंधु से तिस्ता नदी तक फैला हुआ है। अगला भाग है तराई। भाबर मैदान के दक्षिण में फिर से नदियां निकलती हैं और नम और दलदली क्षेत्र का निर्माण करती हैं। इसे तराई कहते हैं। यह क्षेत्र जंगली जानवरों से भरा हुआ है। अब है भांगर। इस मैदान का आकार वेदिका जैसा है। यह नदियों के पुराने जलोढ़ से बना हुआ है। इसकी मिट्टी बहुत ही कंकरीली होती है।
अब है खादर। यह मैदान नदियों के नए निक्षेप से बनते हैं, यानी नदियों द्वारा लाई गई नई मिट्टी से। इनका निर्माण हर वर्ष होता है। ये बहुत ही उपजाऊ होते हैं और गहन खेती के लिए आदर्श होते हैं। आइए अब हम जानते हैं प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। सबसे पहले हम ये जानते हैं बच्चों कि प्रायद्वीप किसे कहते हैं। तो बच्चों, महाद्वीप का वह हिस्सा जो तीन तरफ से महासागरों से घिरा होता है, ऐसे भूभाग को प्रायद्वीप कहा जाता है। और प्रायद्वीपीय भारत का भाग पठारी है, इसलिए हम इसे प्रायद्वीपीय पठार कहते हैं। प्रायद्वीपीय पठार वाले भूभाग में ऊंची-ऊंची चोटियां नहीं, बल्कि चट्टानों का समतल उठा हुआ भाग होता है। प्रायद्वीपीय भारत का पठार गोंडवाना लैंड का ही भाग है, तभी इसको प्राचीन भूभाग का हिस्सा माना जाता है। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, पहला मध्य उच्च भूमि और दूसरा दक्कन के पठार। आइए इसे मानचित्र में देखते हैं। यह प्रायद्वीपीय पठार का मध्य उच्चीय भाग है और यह है दक्कन का पठार। चलिए अब मध्य उच्च भूमि के बारे में विस्तार से जानते हैं। मध्य उच्च भूमि नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग है जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों में फैला है। यह भाग अरावली के दक्षिण पूर्व तथा विंध्याचल श्रेणी के उत्तर में फैला हुआ है। अगर पश्चिम में देखें तो यह राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल में मिलता है। अब जानते हैं इन क्षेत्रों में बहने वाली नदियां कौन-कौन सी हैं। तो बच्चों, इस क्षेत्र में बहने वाली नदियां हैं चंबल, सिंधु, बेतवा और केन। ये नदियां दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं और यह सभी नदियां जाकर यमुना में मिल जाती हैं। बच्चों, मध्य उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी और पूर्व में संकरी है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को बुंदेलखंड या बघेलखंड कहते हैं और पूर्व को छोटा नागपुर का पठार कहा जाता है, जो कि दामोदर नदी द्वारा अपवाहित है, यानी कि अलग किया गया है। अब जानते हैं दक्कन के पठार यानी कि दक्षिण के पठार के बारे में।
तो बच्चों, दक्षिण के पठार की भौगोलिक बनावट त्रिभुज आकार की है, जैसा कि आपने मानचित्र में देखा। यह पठार नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। उत्तर में चौड़े हिस्से या भाग पर सतपुड़ा की श्रृंखला और पूर्व में महादेव, कैमूर की पहाड़ी और मैकाल की श्रृंखला है। बच्चों, यह दक्षिण का पठार पश्चिम में ऊंचा और पूर्व में कम ढाल वाला है। इस पठार का एक भाग उत्तर पूर्व में भी है, जिसे हम मेघालय कार्बी एंगलोंग पठार तथा उत्तर कचार कहते हैं। यह भाग एक भ्रंश यानी फॉल्ट के द्वारा छोटा नागपुर के पठार से अलग हो गया था। पश्चिम से पूर्व की ओर दक्कन के पठार की तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं, जिनके नाम हैं गारो, खासी और जयंतिया। बच्चों, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट दक्षिण के पठार के पश्चिमी और पूर्वी किनारे हैं। पश्चिमी घाट और दूसरा पूर्वी घाट। तो चलिए अब जानते हैं इनके बारे में। आइए पहले मानचित्र में देखें कि यह घाट कहाँ पर है। तो बच्चों, पश्चिमी घाट दक्षिण के पठार के पश्चिमी सिरे पर है। यह पश्चिमी तट के समानांतर है। इन्हें हम केवल दर्रों द्वारा ही पार कर सकते हैं, क्योंकि यह निरंतर है। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे होते हैं। इस घाट की ऊंचाई 900 से 1600 मीटर है। इस घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। जब नमी से भरी हवाएं मार्ग में पर्वत आने के कारण ऊपर उठती हैं और संघनन होता है, उस वर्षा को पर्वतीय वर्षा कहा जाता है। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है और इस भाग का सबसे ऊंचा शिखर अन्नाईमुड़ी है, जो कि छब्बीस सौ पचानवे मीटर ऊंचा है। अब पूर्वी घाट के बारे में जानते हैं। शुरू करने से पहले इसे भी मानचित्र में देख लेते हैं। आपने देखा, पूर्वी घाट का विस्तार निरंतर नहीं है, बल्कि अनियमित है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां इसे काट देती हैं। इस घाट का विस्तार महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है और इस घाट की ऊंचाई मात्र 600 मीटर है।
इस भाग या घाट का सबसे ऊँचा शिखर महेंद्रगिरी है, जिसकी ऊंचाई 1500 मीटर है। इस घाट के पश्चिम में शेवराय और जावेड़ी की पहाड़ियाँ स्थित हैं। उदगमंडलम, जिसे ऊंटी के नाम से जाना जाता है, नीलगिरी में स्थित नगर है। यह दक्षिण का प्रसिद्ध पर्वतीय नगर है। प्रायद्वीपीय पठार में काली मृदा यानी मिट्टी पाई जाती है और काली मिट्टी के क्षेत्र को ही हम दक्कन ट्रैप कहते हैं। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है, इसलिए यहाँ के शैल आग्नेय हैं और इन्हीं शैलों के अपरदन से काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। आओ बच्चों, अब हम पढ़ते हैं भारतीय मरुस्थल के बारे में। भारतीय मरुस्थल को थार का मरुस्थल कहते हैं। यह अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे पर है। यह बालू के टिब्बों से ढका हुआ है, बालू यानी रेत। यहाँ वर्षा बहुत ही कम यानी 150 मिलीमीटर ही होती है। लूनी इस क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है। यहाँ पर बहुत अधिक क्षेत्र में बालू के टीले पाए जाते हैं, जिन्हें बरकान कहते हैं। अगर आप जैसलमेर जाएँ तो आप वहाँ बरकान के समूह देख सकते हैं। बच्चों, अब इस मानचित्र को देखो। यहाँ पर हिमालय पर्वत, उत्तरी मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीप समूह दर्शाए गए हैं। चलिए अब तटीय मैदान की ओर बढ़ते हैं। प्रायद्वीपीय पठार के पूर्व और पश्चिम में स्थित दो संकरे मैदान हैं, जिन्हें पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान कहा जाता है। तटीय मैदान पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक फैले हैं। आइए पहले पश्चिम तट के बारे में जानते हैं। यह तट पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच का संकीर्ण मैदान है। इसके उत्तरी भाग को कोंकण, मध्य भाग को कन्नड़ और दक्षिणी भाग को मालाबार तट कहा जाता है। इस तरह यह तट तीन भागों में बांटा गया है। दूसरी ओर है पूर्वी तटीय मैदान। यह भाग चौड़ा और समतल है। इसका उत्तरी भाग उत्तरी सरकार और दक्षिणी भाग कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है।
महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी जैसी बड़ी नदियाँ इस तट पर विशाल डेल्टा बनाती हैं। और बच्चों, ओडिशा में महानदी डेल्टा के दक्षिण में चिल्का झील है, जो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी वाली झील मानी जाती है। आइए अब मानचित्र में तटीय मैदान को देखते हैं। अब आगे बढ़ते हैं अंतिम चरण की ओर और जानते हैं द्वीप समूह के बारे में। बच्चों, भारत में दो द्वीप समूह हैं, एक लक्षद्वीप और दूसरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। आइए इनको भी मानचित्र में देख लेते हैं। लक्षद्वीप केरल के मालाबार तट के पास स्थित है और द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है। प्रवाल पॉलिप्स सूक्ष्म जीव होते हैं जिनका विकास छिछले और गर्म पानी में होता है। ये समूह में रहते हैं और बहुत कम समय तक जिंदा रहते हैं। इनकी अस्थियां टीले के रूप में जमा होती रहती हैं, जो एक द्वीप का रूप ले लेती हैं। पहले लक्षद्वीप को लकाद्वीप, मिनिकाय और एमिन द्वीप के नाम से जाना जाता था। सन 1973 में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। यह 32 वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला है। इसका प्रशासनिक मुख्यालय कावरत्ती द्वीप है और इस द्वीप पर पादप यानी पेड़ पौधों और जंतुओं के अनेक प्रकार पाए जाते हैं। यहाँ पिटली नामक द्वीप पर मनुष्य का निवास नहीं है और यहाँ एक पक्षी अभयारण्य भी है, यानी बर्ड सेंचुरी। बच्चों, अब बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैले द्वीप अंडमान और निकोबार के बारे में जानते हैं। यह द्वीप आकार में बड़े, संख्या में ज़्यादा और बिखरे हुए हैं। इस द्वीप समूह को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार। यह द्वीप हमारे देश की सुरक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है और इस द्वीप पर भी पादप और जंतुओं के बहुत सारे प्रकार पाए जाते हैं।
इस द्वीप की खास बात यह है बच्चों कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी इसी द्वीप समूह के बैरन नामक द्वीप पर स्थित है।
इसी के साथ यह अध्याय यहीं खत्म होता है। मुझे उम्मीद है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब समय है कुछ प्रश्न देखने का और उनके उत्तर देने का। तो चलिए शुरू करते हैं।
भारत के पूर्वी भाग में स्थित पर्वत श्रेणियों का क्या नाम है? और आपके विकल्प हैं हिमाचल, उत्तराखंड, पूर्वांचल या
शिवालिक।
और सही विकल्प है पूर्वांचल। दूसरा प्रश्न है, निम्न हिमालय और शिवालिकों के बीच स्थित घाटियों को क्या कहते हैं? आपके विकल्प हैं दून, हिमाचल, पूर्वांचल या
प्रायद्वीप।
और सही विकल्प है दून। और अब तीसरा प्रश्न, भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? नीलगिरी, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा या
नंगा पर्वत।
और सही विकल्प है कंचनजंगा। अगला प्रश्न है, उस भारतीय राज्य का नाम बताइए जहां कंचनजंगा स्थित है। और आपके विकल्प हैं उत्तराखंड, ओडिशा, सिक्किम या
असम।
और सही विकल्प है सिक्किम। अगला प्रश्न है, दोआब शब्द से आपका क्या तात्पर्य है? और विकल्प हैं दो शहरों के बीच का स्थान, दो नदियों के बीच का स्थान, दो गांवों के बीच का स्थान या
दो पहाड़ों के बीच का स्थान।
और सही विकल्प है दो नदियों के बीच का स्थान। बहुत अच्छे। अब देखते हैं अगला प्रश्न, बाढ़ के मैदानों के नए छोटे निक्षेपों को क्या कहा जाता है? आपके विकल्प हैं खादर, तटीय मैदान, भांगर या
तराई।
और सही विकल्प है जी हाँ, खादर। अगला प्रश्न है, हिमालय पर्वत से नीचे शिवालिक की ढाल पर बनी चौड़ी पट्टी को क्या कहा जाता है? और आपके विकल्प हैं खादर, भाबर, भांगर
या मैदान।
और सही विकल्प है भाबर। और अब आखिरी प्रश्न, उत्तरी मैदानों को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है? तीन, दो, छः या चार। और सही विकल्प है तीन। बहुत अच्छे। बच्चों, अब देखते हैं कुछ वाक्य और आपको बताना है कि ये वाक्य सही हैं या गलत। पहला वाक्य है, अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे पर थार का मरुस्थल है। तो यह वाक्य बिल्कुल सही है। अब देखते हैं अगला वाक्य, भांगर नदियों के पुराने जलोढ़ से बना हुआ है। तो बच्चों, यह वाक्य सही है या गलत? यह वाक्य गलत है, क्योंकि नदियों के पुराने जलोढ़ से बने मैदान को भांगर नहीं, खादर कहते हैं। अब देखते हैं अगला वाक्य, जो भूभाग तीन ओर से महासागर से घिरा हो उसे द्वीप कहते हैं। तो बच्चों, यह वाक्य सही है या गलत? यह वाक्य गलत है, क्योंकि तीन ओर से महासागर से घिरे भूभाग को द्वीप नहीं, प्रायद्वीप कहते हैं। अब देखते हैं अगला वाक्य, मध्य उच्च भूमि के पूर्वी पठार को बुंदेलखंड के नाम से जाना जाता है। और यह वाक्य बिल्कुल सही है। अब देखते हैं अगला वाक्य क्या है। पश्चिमी घाट में सबसे ऊंचा शिखर महेंद्रगिरी है। तो बच्चों, यह वाक्य सही है या गलत? यह वाक्य गलत है, क्योंकि पश्चिमी घाट का सबसे ऊंचा शिखर महेंद्रगिरी नहीं, अन्नाईमुडी है। बच्चों, अब समय है कुछ और प्रश्न देखने का, जिनका उत्तर आपको एक या दो शब्दों में देना है। तैयार हो बच्चों? तो आओ देखते हैं पहला प्रश्न। उद्गमंडलम को आजकल किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है ऊटी। बच्चों, यह दक्षिण भारत का एक प्रसिद्ध पर्यटन केंद्र है। अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय पठार में कौन सी मृदा यानी मिट्टी पाई जाती है? और इसका उत्तर है काली मृदा। अगला प्रश्न है, चिल्का झील कहाँ स्थित है? और इसका उत्तर है ओडिशा। आइए अब देखते हैं चौथा प्रश्न, लक्षद्वीप नाम कौन से सन में रखा गया? और इसका उत्तर है सन 1973। और अब देखते हैं आखिरी प्रश्न, मनुष्य का निवास किस द्वीप पर न के बराबर है?
और इसका उत्तर है पिटली द्वीप, जो कि लक्षद्वीप का हिस्सा है। बच्चों, अब आगे चलते हैं और मिलाते हैं आमने सामने दिए गए इन शब्दों को। सबसे पहले माउंट एवरेस्ट है नेपाल में, तो हम माउंट एवरेस्ट को मिलाएंगे नेपाल से। नंदा देवी पर्वत शिखर है भारत में, तो इसे मिलाएंगे हम भारत से। थार मरुस्थल को मिलाएंगे जैसलमेर से। मेज की आकृति होती है प्रायद्वीपीय पठार की, तो इसे मिलाएंगे हम प्रायद्वीपीय पठार से। दक्कन ट्रैप में होती है काली मृदा और चिल्का झील है भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। बच्चों, अब मैं आपको कुछ कार्य देने जा रही हूँ। पहला कार्य है आपको नीचे दिए गए कुछ स्थानों को मानचित्र में दर्शाना है। पहले है थार मरुस्थल, फिर पश्चिमी तट, फिर है दक्कन का पठार और अंत में है चिल्का झील। इसके अलावा आपको महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमानियों और दर्रों के नाम पता करने हैं। मुझे पूरा विश्वास है आप ये ज़रूर कर सकोगे।
तो बच्चों, कैसा लगा ये वीडियो? मुझे विश्वास है इसे देखकर आप भारत के भौतिक स्वरूप के बारे में काफ़ी कुछ जान गए होंगे। आज के लिए इतना ही। आपसे जल्द ही फिर मुलाकात होगी कुछ नई और रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए।